हेलो दोस्तों, तो कैसे हो यार आप लोग? आशा करते हैं आप लोग मस्त होंगे और आपकी तैयारी भी मस्त चल रही होगी। तो आज यार हम पढ़ने वाले जो हम लोग class 12 physics का दूसरा चैप्टर देख रहे थे, स्थिर वैद्युत विभव तथा धारिता। तो आज यार हम इस चैप्टर पे पढ़ने क्या वाले, आज के चैप्टर पे पढ़ने वाले हम लोग इस पे संधारित्र के बारे में, ठीक है। आज के इस वीडियो पे हम लोग पढ़ेंगे संधारित्र के बारे में, संधारित्र क्या होता है और संधारित्र का सिद्धांत किसे कहते हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण टॉपिक है इस चैप्टर का, स्थिर वैद्युत विभव तथा धारिता का। तो एकदम मस्त तरीके से हम लोग पढ़ेंगे संधारित्र, जिसे इंग्लिश पे कैपेसिटर बोला जाता है, क्या होता है ये और इसका सिद्धांत क्या होता है, एकदम आसान शब्दों में, ठीक है। तो यार भाई प्लीज वीडियो को आखिरी तक देखना और सब लोग इसकी नोट्स भी जरूर बनाना, ठीक है। एकदम अच्छे समझाएंगे, टेंशन बिल्कुल ना लो। तो चलो शुरू करते हैं संधारित्र कैपेसिटर के बारे में, क्या होता है संधारित्र, ठीक है। तो देखो ये जो आपका, अगर आप लोग इस चैप्टर के जो दूसरा चैप्टर स्थिर वैद्युत विभव तथा धारिता, इस चैप्टर के सारे वीडियो मतलब जितने अभी तक हो चुके हैं आप देखना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में playlist है physics की, उस पर जाके आप इस चैप्टर के सभी वीडियो को देख सकते हो। तो चलो शुरू करते हैं संधारित्र। पहले देखो हम आपको पढ़ाएंगे संधारित्र, पढ़ने से पहले आपको करना क्या है, आपको संधारित्र के बारे में थोड़ा सा समझना है। अगर आप संधारित्र के बारे में समझ गए तो आप इसकी ये जो थ्योरी यहाँ पे लिखी हुई है आप इसको भी तुरंत समझ जाओगे। तो पहले हम आपको समझाते हैं, ठीक है। बात करें संधारित्र कैपेसिटर की, तो संधारित्र में क्या होता है, दो आपका चालक प्लेटें होती हैं, ठीक है। ध्यान समझना, चित्र समझ गए तो आप पूरा समझ जाओगे। संधारित्र में आपके पास दो चालक प्लेटें होती हैं। मान लो ये पहली चालक प्लेट इस टाइप से है और दूसरी चालक प्लेट इस टाइप से, दोनों अति निकट होती, ठीक है। ध्यान से समझोगे तो पूरा समझ जाओगे। आपके पास क्या होता है संधारित्र में, दो चालक प्लेटें होती, किसी भी धातु की हो सकती चालक प्लेटें, ठीक है। तो दो चालक प्लेटें हैं आपके पास। आप देखो ये जो दो चालक प्लेटें होती हैं इनको आपको एकदम अति निकट रखना होता है, ठीक है, मतलब बहुत ही पास पास रखना होता है। अब करना क्या है, इस पहली वाली जो प्लेट है, इस पहली वाली प्लेट को किसी विद्युत के स्रोत से जोड़ देना है। यहाँ पे आपको इस पहली वाली प्लेट को किसी भी विद्युत के स्रोत से जोड़ देना है, ठीक है। मान लो हमने यहाँ पे इस टाइप्स का एक विद्युत का स्रोत है, इससे हमने क्या कर दिया, इस पहली प्लेट को जोड़ दिया। जब आप विद्युत के स्रोत से इसे जोड़ दोगे तो यहाँ पे इसमें कौन सा आवेश आ जाता है, प्लस आवेश आ जाता है। ध्यान से समझते रहो, अभी पूरा आपको समझा देंगे, ठीक है, ध्यान से समझते रहो बस। आपसे हमने कहा संधारित्र अगर आप बनाना चाहते हो तो आपको दो चालक की प्लेटें लेनी है, किसी भी आकार का चालक हो सकता है, इस टाइप से दो चालक प्लेटें लेनी है। पहली चालक प्लेट को आपको इस टाइप से एक तार से विद्युत के किसी स्रोत द्वारा या ऐसे सोर्स से आपको जोड़ देना है जिससे करंट फ्लो हो सके, उससे विद्युत आ सके, ठीक है। तो हमने इसे विद्युत के स्रोत से जोड़ा। आप जब ये विद्युत के स्रोत से जुड़ जाती प्लेट तो इस पे प्लस का आवेश आ जाता है, ठीक है, इस पे प्लस का आवेश आ जाता है। और दूसरी वाली प्लेट को आपको क्या, दूसरी वाली प्लेट को आपको क्या करना है, इसे भूमि से जोड़ देना है, इसे भूमि से संपर्कित कर देना है, भू संपर्कित कर देना है, ठीक है। मतलब इसे क्या करना है, भूमि से जोड़ देना है। यहाँ पे लिख लो भू संपर्कित।
भू संपर्कित मतलब भूमि के संपर्क में हम लोग इसे ला देते हैं, ठीक है। भू संपर्कित इसे कर दिया जाता है, मतलब कि जो दूसरी चालक प्लेट है इसे आपको भूमि से जोड़ देना है, उसको धरती से, जमीन से जोड़ देना है, जिससे क्या होगा, इस पर माइनस आवेश आ जाएगा। इस पे कौन सा आवेश आ जाएगा, माइनस आवेश आ जाएगा, ठीक है। इस पे कौन सा आवेश आ जाएगा, माइनस आवेश, ठीक है भैया। ये चीज आपको समझना है। इस पे कौन सा आवेश आ जाएगा, माइनस आवेश आ जाएगा, ठीक है। आपसे हमने कहा था दो प्लेटें लो, पहली प्लेट ये चालक प्लेटें हैं, दो प्लेट है। पहली प्लेट को जोड़ दो विद्युत के स्रोत द्वारा, जिसपे क्या हो जाता है, जिससे प्लस आवेश आ जाता है, मतलब विद्युत के स्रोत से जोड़ा गया, इस कारण से इस पे प्लस आवेश आ जाता है। दूसरी जो प्लेट है इसे किससे जोड़ दो, इसे भूमि से संपर्कित कर दो, भूमि से जोड़ दो, जिससे क्या होगा, इस पे माइनस का आवेश आपका आ जाएगा, ठीक है। अब जो ये पूरा समायोजन जो बनता है जाके, जो पूरा आपका मतलब पूरा जो स्ट्रक्चर ये पूरा बनता है, इसे ही कहा जाता है संधारित्र कैपेसिटर, ठीक है, संधारित्र कहा जाता है। अभी बात करेंगे कि इसको बनाया भी क्यों जाता है, ये भी अभी आपको बताएंगे, अभी टेंशन ना लो। बस ये समझो कि ये जो आपका बना हुआ है पूरा, ये आपका संधारित्र बना हुआ है, ठीक है। ये क्या बना हुआ है, संधारित्र। संधारित्र में कहा जाए तो संधारित्र में दो प्लेटें होती हैं। पहली प्लेट को किसी विद्युत के स्रोत से जोड़ देते हैं जिससे उसमें प्लस आवेश आ जाता है। दूसरी प्लेट को हम भूमि से संपर्कित कर देते हैं जिससे उसमें माइनस आवेश आ जाता है, ठीक है। और आप एक तरीके से इसे ऐसे भी कह सकते हो कि संधारित्र में दो प्लेटें होती है जिसपे एक पे प्लस आवेश होता है, एक पे माइनस आवेश होता है, ठीक है। इतनी बातें सभी सभी को इतना समझ में आया। आप थोड़ा हम लोग इसकी परिभाषा पढ़ते हैं, इसका सिद्धांत पढ़ते हैं, फिर समझेंगे, ठीक है। और तो देखो यहाँ पे हमने हेडिंग लगाई है संधारित्र, ये इसका सिद्धांत यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। सिद्धांत, संधारित्र का सिद्धांत क्या कहता है, संधारित्र एक ऐसी युक्ति है, संधारित्र एक ऐसी युक्ति है या एक ऐसा समायोजन है जिसमें किसी चालक के आकार में वृद्धि किए बिना, मतलब कोई चालक प्लेटें हैं उनके आकार में आपको वृद्धि नहीं करनी, मतलब कि मान लो ये चालक है, इसका आपको आकार नहीं बड़ा करना, किसी चालक के आकार में वृद्धि किए बिना आप आवेश को नियत रखे, आवेश को नियत रखे मतलब जो आवेश हो, मान लो इस पहली प्लेट पे प्लस का क्यू, देखो प्लस है तो प्लस क्यू आवेश, इस पे माइनस है तो दूसरी प्लेट पे माइनस क्यू आवेश, ठीक है। प्लस लगाए ना तो मतलब प्लस क्यू आवेश, माइनस आवेश है तो माइनस क्यू, तो पहली प्लेट पे प्लस क्यू आवेश, दूसरी प्लेट पे माइनस क्यू आवेश। तो कहा गया है संधारित्र एक ऐसी युक्ति जिसमें चालक के आकार में वृद्धि किए बिना ना आपको चालक के आकार में वृद्धि करनी है और आवेश को भी नियत करना है, आवेश को भी नियत रखना है। नियत का मतलब कांस्टेंट रहेगा, मतलब आवेश के मान में भी कोई वृद्धि नहीं की जाएगी। आवेश को नियत रखकर विभव V के मान में कमी करके धारिता C के मान में वृद्धि की जाती है। तो ये सिद्धांत संधारित्र का सिद्धांत होता है, ठीक है। संधारित्र एक ऐसी युक्ति या एक ऐसा समायोजन है जिसमें क्या किया जाता है, जिसमें चालक के आकार में वृद्धि किए बिना, मतलब आपको चालक के आकार को नहीं बढ़ाना और क्या करना है, आवेश को नियत रखकर आवेश के मान को नियत रखना है, मतलब आवेश के मान को भी बदलना नहीं है, जो भी आवेश का मान है उसको वैसा ही रखना है।
आवेश को नियत रखकर विभव V के मान में कमी करके, जो विभव V होगा उसके मान में आपको कमी कर देनी है, जिससे धारिता C के मान में वृद्धि हो जाती है, जिससे धारिता C के मान में वृद्धि हो जाती है, और यह सिद्धांत संधारित्र का सिद्धांत कहलाता है। फिर इसके बाद आगे बढ़ो, हमने क्या लिखा है, हमने लिखा संधारित्र किसी भी आकार के दो चालकों का युग्म है। संधारित्र किसी भी आकार के दो चालकों का युग्म है या दो चालकों का जोड़ा है। पहला चालक ये है, दूसरा चालक है, तो संधारित्र किसी प्रकार के दो चालकों का जोड़ा है या दो चालकों का युग्म है। जैसा कि देख सकते हो दो चालक प्लेटें हैं। तो संधारित्र किसी भी आकार के दो चालकों का युग्म है जो कि एक दूसरे के समीप हो तथा जिन पर बराबर व विपरीत प्रकार के आवेश हो, इन चालक प्लेटों को संधारित्र की प्लेटें कहते हैं। सबसे पहले कहा गया संधारित्र किसी भी आकार के दो चालक प्लेटों का युग्म होता है या जोड़ा होता है। दो चालक प्लेटें होती हैं और जो कि एक दूसरे के समीप होती हैं। देख सकते हो ये दोनों एक दूसरे के बहुत ही समीप है, तो ये दोनों प्लेटें एक दूसरे के समीप होती तथा जिन पर बराबर व विपरीत प्रकार के आवेश होते हैं। देख सकते हो एक पे प्लस आवेश है, एक पे माइनस आवेश, तो बराबर व विपरीत प्रकार के आवेश होते हैं। इन चालक प्लेटों को संधारित्र की प्लेटें, कैपेसिटर की प्लेटें बोला जाता है। तो ये बात है संधारित्र की, ठीक है। अभी आपको और अच्छे समझ में आएंगे, समझाएंगे, टेंशन बिल्कुल ना लो, ठीक है। अब यहाँ पे देखो लिखा हुआ है संधारित्र की धारिता। संधारित्र की धारिता का सूत्र की बात करें तो धारिता जब हमने आपको इसके पहले वाले वीडियो पे पढ़ाया था उस पे बताया था धारिता C बराबर सूत्र होता है Q अपॉन में V, ठीक है। धारिता C बराबर सूत्र होता है Q अपॉन में V। C धारिता होती है, Q आवेश होता है, V विभव होता है। C धारिता होती है, Q आवेश होता है, V विभव। अगर यहाँ पर से हम बात करें तो C जो होता है, C और V में अगर इसमें संबंध देखें तो C जो होता है अनुक्रमानुपाती होता है एक बटा V के, ठीक है। C जो होता है एक बटा वी यहाँ पे लिखा हुआ है, तो ये अनुक्रमानुपाती का चिन्ह या समानुपाती का चिन्ह या इंग्लिश में बोले तो प्रोपोर्शनल बोला जाता है। C proportional one upon V, ठीक है। तो C जो होता है V के क्या होता है अनुक्रमान, मतलब एक बटा वी के अनुक्रमानुपाती या केवल V के व्युत्क्रमानुपाती, ठीक है। जब व्युत्क्रमानुपाती की बात करते हैं तो एक के बटे में लिखा जाता है, सबको पता है ना। तो C व्युत्क्रमानुपाती V, ठीक है, या C अनुक्रमानुपाती बोलोगे तो एक बटा वी बोलना पड़ेगा और व्युत्क्रमानुपाती बोलोगे तो V केवल बोलना पड़ेगा। तो C अनुक्रमानुपाती एक बटा वी, ठीक है। यहां से क्या संबंध सिद्ध होता है, यहां से ये संबंध सिद्ध होता है कि अगर जैसे C जो है, C जो है वो इस टाइप से लिखा हुआ है, C अनुक्रमानुपाती एक बटा वी, तो अगर V के मान में आप कमी करते हो, अगर V के मान में कमी करते हो तो इसका उल्टा क्या हो जाएगा, C के मान में वृद्धि, ठीक है। इसीलिए कहा गया विभव V के मान में कमी करके C के मान को बढ़ाया जा सकता है, और इसका उल्टा अगर V के मान के ज़्यादा करते हो V के मान को तो C का मान कम हो जाता है। मतलब ये समझो उल्टा होगा, विभव V का मान बढ़ाओगे तो C का मान घटेगा, C का बढ़ाओगे तो V का घटेगा, ठीक है। तो इसलिए कहा गया था विभव V के मान में कमी करके विभव V के मान में कमी करके C का मान बढ़ा दिया जाता है। इसी सूत्र से आपको पता भी चलता है C अनुक्रमानुपाती एक बटा वी से, ठीक है। C अनुक्रमानुपाती एक बटा वी से आपको पता चलता है। अगर विभव V का मान आप घटाते हो तो संधारित्र की धारिता C का मान बढ़ जाता है, ठीक है। तो ये बात है संधारित्र की। अब एक बार फिर से पूरा हम आपको रिवाइज करा दें। सबसे पहले हमने बात की संधारित्र क्या होता है। ये जो आपका लिखा हुआ है यही संधारित्र का सिद्धांत है। सिंपल अगर पेपर में पूछा जाता है सिद्धांत लिख दो, चित्र इस टाइप से बना देना, ठीक है। ये आप नीचे लिख देना क्या है ये संधारित्र, ठीक है। ये क्या है चित्र संधारित्र का, संधारित्र, ठीक है। तो सिंपल बात करें संधारित्र क्या होता है, आपने क्या सीखा संधारित्र पे। संधारित्र को इंग्लिश पे कैपेसिटर बोला जाता है। संधारित्र एक ऐसी युक्ति है जिसमें दो चालक प्लेटें होती हैं, ठीक है। संधारित्र एक ऐसी युक्ति है जिसमें दो चालक प्लेटें होती हैं। आपको करना क्या होता है संधारित्र के सिद्धांत पे, संधारित्र का सिद्धांत ये कहता है संधारित्र एक ऐसी युक्ति है जिसमें चालक के आकार में वृद्धि किए बिना, मतलब आपको चालक का आकार नहीं बढ़ाना और आवेश को नियत रखना है, मतलब जो आवेश होगा प्लस क्यू और माइनस क्यू, इसको आपको नियत रखना है, इसको भी नहीं बढ़ाना घटाना। आवेश को नियत रख के विभव V के मान में कमी करके धारिता C के मान में वृद्धि की जाती है। तो यह सिद्धांत संधारित्र का सिद्धांत कहलाता है। इस सिद्धांत से आप ये कर सकते हो कि V के मान में, विभव V के मान में कमी करके धारिता को बढ़ा सकते हो, ठीक है। अगर आपको धारिता बढ़ानी है तो संधारित्र का यूज करना है, विभव V के मान को कम करो, धारिता अपने आप बढ़ जाएगी, ठीक है। और फिर कहा गया संधारित्र किसी भी आकार के दो चालकों का युग्म है जो कि एक दूसरे के समीप हो तथा जिन पर बराबर व विपरीत प्रकार के आवेश हो, इन चालक प्लेटों को संधारित्र की प्लेटें कहते हैं। और C equal to Q upon V किसका सूत्र होता है, संधारित्र की धारिता C का। और अगर इसका संबंध देखें तो C अनुक्रमानुपाती एक बटा वी। और यहाँ पे C का मात्रक भी जान लो, C का मात्रक जो होता है वो होता है फैरेड, ठीक है, फैरेड होता है C का मात्रक, ठीक है। तो ये सिंपल सी बात है। तो ये बात है संधारित्र की। आपने देखा था दो चालक प्लेटें थी, एक को आपने क्या किया विद्युत के स्रोत से जोड़ा, यहाँ पे लिख लेना विद्युत स्रोत, ठीक है, एक विद्युत के स्रोत से जोड़ा, किसी भी स्रोत से आप जोड़ सकते हो जिससे विद्युत आपको मिल जाए। हमने एक विद्युत के स्रोत से जोड़ा जिससे इस प्लेट पे प्लस आवेश आया था, इसको भूमि के द्वारा जोड़ दिया गया, मतलब धरती से धरती में जोड़ दिया गया, भूमि में जोड़ दिया गया, भू संपर्कित कर दिया गया, जिससे इसमें माइनस आवेश आ गया, तो माइनस क्यू प्लस क्यू। और यहाँ पे आपका ये संधारित्र है, इसमें विभव जो होगा वो वी होगा, ठीक है, आवेश आपको पता है प्लस क्यू या माइनस क्यू, ठीक है। धारिता निकाली गई तो आपको आवेशों का परिमाण रखना है, प्लस और माइनस नहीं लेना, इस टाइप से रखना है, ठीक है। तो ये आपका है संधारित्र के बारे में। आशा करते हैं सबको संधारित्र समझ में आ गया। संधारित्र किसे कहते हैं, ये आपकी परिभाषा या सिद्धांत कुछ भी समझ सकते हो, आसानी से लिखा हुआ है, पेपर में पूछा जाता है तो आप लिख सकते हो, ठीक है। तो आशा करते हैं सबको समझ में आया। समझ में आओ यार तो वीडियो को लाइक कर देना, और जो लोग चैनल पे ना हो यार सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इसी तरह से मस्त तरीके से तैयारी होती है आपकी physics की भी और Chemistry की भी। डिस्क्रिप्शन पे देखोगे playlist मिल जाएगी physics और Chemistry दोनों की, उस पर आप जाके सारे वीडियो अभी तक के देख सकते हो, ठीक है। या चैनल को सब्सक्राइब जैसे ही करोगे आपको अंदर जाना playlist वाला मिलेगा, उस पर जाके आप physics और Chemistry की playlist से पढ़ाई कर सकते हो। तो मिलते हैं यार किसी अगले वीडियो पे, इसका स्क्रीनशॉट ना किया हो तो कर लो।